हेलो दोस्तो टेक्निक यूट्यूब चैनल में आपका फिस्ट स्वागत है आज की वीडियो आपके लिए हलफुल होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपके एक प्राब्लम का सॉलिशन करूंगा लास्ट कुछ दिनों से जब भी मैं अपने लैप्टों में कोई वीडियो चलाता हूं तो मैं देख रहा हूं कि एक स्पीकर में से एक फटी-फटी सी आवाज आ रही है जैसे मेरे स्पीकर खराब हो गया हो या फट गया हो तो आज हम उसी प्राब्लम का सॉलिशन करेंगे तो वीडियो सुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल क को सब्सक्राइब नहीं कर रहा है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही हेलफुल और इंट्रेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं तो चलिए शुरू करते हैं तो सब से पहले आपको अपने लैप्टॉप को उल्टा कर लेना है इसके बाद को यहां पे श्कूरूज दिखेंगे तो इनसे भी श्कूरू को खोल लेना , थो चुरू रबढ लगी होगी तो यह खोलने के बाद जैसे आप इसको खीचेंगे तो आपकी जो यहाँ पर DVD राइटर होगा, वो आसानी से बाहर आ जाएगा, उसके बाद आपको इसे open करना है, सभी laptop का अलग होता है, आपको back panel खोलना है, फिर आपको दीरे दीरे यहाँ से भी इसे open करना है, किसी card से, य फटा हुआ है, आपको तीरे ली दिखाई दे रहा होगा, उसकी वज़े से ही इसका sound बहुत खराब आ रहा था, बट मेरा जो दूसरा वाला speaker है, उसकी sound बहुत अच्छी आ रही है, क्योंकि यह proper ठीक है, तो आज हम इसी speaker को ठीक करेंगे, तो इस speaker को हम कैसे ठीक करेंगे, हम मार्केट से कोई भी नए speaker नहीं लाएंगे, हम अपने old phone का use करेंगे, तो मेरे कुछ old phone है, मैं उनके speaker का use करूँगा, ध्यान में रखने वाली बात यह है, कि आपको कुछ इस तरीके के phone जिनका speaker नीचे होता है, तो आप वो speaker यूज़ ना करें, आप कुछ ऐसा speaker यूज कीजिए, मैं दिखाता हूँ आपको speaker कैसा था इसका, कुछ इस तरीके के speaker होंगे, तो मैं इनी speaker का use करके इसको fix करूँगा, तो मैं इन speaker को अपने speaker पे कुछ इस तरह से लगाऊंगा, आप देख सकते हैं, तो सबसे पहले अपने laptop से speaker निकाल लेता हूँ, अलग कर लेता इजी है यह, बहुत डिफिकल्ट नहीं है, तो आप देख सकते हैं, यह speaker कुछ इस तरीके से निकल गए है, तो जो speaker ठीक है, उसे हम नहीं छेड़ेंगे, जो खराब speaker है, उसको हम side से screw devil की help से open करेंगे, तो आप इसे open कर लीजिए, ध्यान से इसका जो structure है वो नहीं टूट चाहिए, उसके बाद इस speaker को कुछ इस तरीके से निकाल लीजिए, अब आप देख सकते हैं, यहाँ wiring पर solding हुई भी है, तो मैं इसे unsold कर देता हूँ, उसके बाद मैंने phone का speaker लिया, इसे desold करके, यहाँ पर जो दो wire थी, वो solding करी है, मैंने यहाँ पर, कुछ इस तरीके से, उसके बाद आपको इसको इस तरीके से लगाना है, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, एक tape लूँगा, paper tape, आपको इसे भी tape उसकर सकते हैं, वो नीचे कुछ कागज लगा दूँगा, जिससे यह speaker हिले ना, और इसे pack कर दूँगा, pack टरने के बाद आप देखेंगे, यह अच्छे से pack नहीं हो रहा है, तो आपको क्या करना है, इस पर white tape, cello type जो होती है, वो आपको लगानी है, कुछ इस तरीके से, अब आप देखेंग मार दिया इस speaker पे, तो आपका speaker खराब हो जाएगा, फिर इसमें से भी 40-40 आवाज आने लगेगी, तो आप बिलकुल आराम से इस tape को हटाईए, कुछ इस तरीके से, मैंने जहां-जहां से sound आना है, वहां-वहां से tape हटा दिये, देख सकते हैं, आप कुछ इस तरीके से यह हो गया है, उसके बाद मैं इसे वापिस लगा देता हूँ, अच्छी थरे से fit कर देता हूँ, वायर भी लगा देता हूँ, अब मैं जस्ट इसका cover लगाता हूँ, अब यह मैं screw नहीं लगाँगा, अब मैं इसमें battery भी लगाता हूँ, और DVD writer भी insert कर देता हूँ, उसके अब ही इसकी sound बहुत अच्छी आ रही है, पहले यह आवाज मुझे सुनाई भी नहीं देरी थी, क्योंकि इसका जो sound था बहुत जादा फट रहा था, एक speaker खराब होने की वज़े से, तो कुछ इस तरीके से हमने घर पे ही free में अपने laptop का speaker ठीक कर लिया है, दोस्तों वीड करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, मत भूलना क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही helpful और interesting वीडियो लाता रहता हूँ, thanks for watching this video,